ये बीजेपी के मुंह पे बहुत बड़ा तमाचा है। जो लोग ये कहते थे कि मंदिरों को, शहर को और जम्मू को, जम्मू के युवाओं को जो है वो नशे में लिप्त करने की कश्मीर की साजिश है, कश्मीरी नेताओं की साजिश है। आज हम पूछना चाहते हैं ये किसकी साजिश? सरकार बीजेपी की है, अमित शाह जी गृह मंत्री जम्मू कश्मीर की यूटी को चलाते हैं, ये फैसले कौन लेता है? पहले भी जो दुकानें थी वो सत्तर साल में अगर इतनी दुकानें खुली और वो एक एक दो दो चार चार करके सत्तर साल में जब इतनी दुकानें अगर खुली हैं तो ठीक है, रेगुलेटेड लीकर ट्रेड होता है, क्योंकि प्रोहिबिशन से स्मगलिंग होती है और गलत किस्म का जो है वो नशा जो है उसमें जाते हैं, लेकिन एक रेगुलेटेड ट्रेड नहीं, ये नहीं कि हर चौक चौराहे में एक दुकान होनी चाहिए, युवा कॉलेज से निकले, स्कूल से निकले, सामने दुकान हो। और सुप्रीम कोर्ट ने हाईवे पे शराब की दुकानें बंद की कि इसको सौ मीटर दूर करो, हाईवे से दूर होनी चाहिए कि चलते चलते ड्राइवर उठाएगा और एक्सीडेंट करेगा, शराब लेगा, तो उसका मकसद क्या है? पॉलिसी ये है कि आपने रेगुलेट करना है लिक्विड ट्रेड को भी, अथराइज लिक्विड ट्रेड। ये नहीं है कि आपने हर गली मोहल्ले में एक दुकान खोली है। पहले भी आपने यहाँ लीकर माफिया के हवाले करने का प्रयास किया बाहर से भी, और लोकल ट्रेडर जो कोई एक आधा था, कोई हैंडीकैप था, कोई बीमार था, अगर एक शराब की दुकान उसने कहीं ली थी तो उस दुकान पे वो गुजारा करता था, परिवार चलाता था, वो एलिमिनेट हो गया। और इन्फ्लुएंशियल लोग जो है जिनके पास पैसा था, जिस भी ढंग से उन्होंने लिया और वो उसमें कामयाब हो गए, और मकसद यही था। और उसके पीछे क्या वजह थी वो लिक्विड ट्रेड वाले बेहतर जानते हैं, उन्होंने चिल्ला चिल्ला के सबको सुनाया। लेकिन आपने मशरूम ग्रोथ की, अब आप थोक में जो है इक्यावन दुकान खोलने वाले, जिससे पैंतालीस जम्मू सूबे में, अब किसकी साजिश है जम्मू के युवाओं को नशे में डुबोने की? क्या ये बीजेपी की साजिश है कि नशे में हमको वोट दे दे? क्योंकि कल तक तो कश्मीरी की साजिश थी, कश्मीर के नेताओं की साजिश थी, कश्मीर की सरकारों की साजिश थी, अब साजिश किसकी है ये हम पूछना चाहते हैं। और ये बीजेपी की सरकार है, बीजेपी कंट्रोल सरकार है, और इससे वो बच नहीं सकते। और लोकल ट्रेडर्स अब डोमिसाइल के बहाने बाहर से लोगों को लाते हैं। डोमिसाइल बनाने का मकसद यही था, तीन सौ सत्तर तोड़ करके डोमिसाइल में उन्होंने कहा था कि ट्रेड, व्यापार, प्रॉपर्टी, मुलाजमत जम्मू कश्मीर के युवाओं के लिए हम सुरक्षित करेंगे। ये सुरक्षित हो गई। आपने चार परिभाषाएं बना दी डोमिसाइल की। इसलिए असल मकसद कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना, लेकिन कम से कम ये तो बताएं कि इस, इस पॉलिसी का मकसद क्या है। और इतनी थोक में एक ही साल में एक ही झटके में इक्यावन दुकानें आप और खोलेंगे, और फिर आप नशा मुक्त की बात करते थे, आप मंदिरों के शहर की बात करते थे, आपने वो कौन सा कदम किया जिससे मंदिरों का शहर बच सके, जिससे जम्मू सूबे के युवा बच सकें, जिसमें हर गली मोहल्ले और हर हाईवे पे, हर रोड पे शराब की दुकान ना हो। इसलिए ये बहुत ही गंभीर चिंता का विषय है।
और इस तरह के तमाम कदम जो हैं वो जम्मू विरोधी, जनता विरोधी और मैं समझता हूँ युवा विरोधी।